हाँ फ्रेंड्स, देखते हैं जीके नेक्स्ट पार्ट देखेंगे आज। वेग कैसी राशि है? सदिश राशि। संविधान के प्रारूप पर अंतिम वचन कब समाप्त हुआ? तो राइट आंसर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास हो जाएगा। ठीक है, चलो थ्री नंबर देखते हैं। कौन सा तत्व सबसे ज्यादा सक्रिय होता है? पोटेशियम। नेक्स्ट, किस स्थान पर बुद्ध ने पांच सन्यासियों के साथ संघ की स्थापना की? जो कि सारनाथ, सारनाथ हो जाएगा। नेक्स्ट, उमा की तपस्या, शिव पार्वती, बसंत प्रमाण किस चित्रकार की उत्कृष्ट कृतियां थी हैं? इसका राइट आंसर नंदलाल बोस की। ठीक है, नंदलाल बोस की। तो ऑप्शन नहीं है इस पार्ट में, इस वीडियो में, तो आप लोग जितना बोले उतना आप लोग याद करना है, और अगर आता है तो मन में सोचिए। और चलो देखते हैं नेक्स्ट, सौरमंडल की खोज किसने की? तो कॉपरनिकस ने। ठीक है, नेक्स्ट, भारत में निर्मित पहला उपग्रह प्रक्षेपण वाहन कौन सा था? Right answer S L V, S L V. ठीक है, राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग किस मंत्रालय के अधीन है? तो इसका राइट आंसर स्वास्थ्य मंत्रालय। ठीक है, वज्रयान बौद्ध धर्म में बुद्ध बोधिसत्व की सांगनी को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर तारा, तारा हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन इसलिए नहीं रखा, कुछ क्वेश्चन इसी प्रकार देखें आप लोग तो मालूम चले कि हाँ हमें कितना अंदर याद रहता है। ठीक है, टेन नंबर देखेंगे, बनी ठनी किस चित्र शैली से संबंधित है? किशनगढ़ शैली। नेक्स्ट, अस्सी प्रतिशत से कोश, अधिक कोशिकाओं में पाया जाने वाला पदार्थ जल। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसका? राइट आंसर जल। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, संविधान सभा द्वारा कब संविधान को पारित किया गया? अगर आता है तो आप लोग कमेंट करें, नहीं तो चलो देखते हैं। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तेरह नंबर देखेंगे, यूनिट की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? आप लोगों को साइंस के वीडियो में कल आप लोगों को पढ़ाया था, तो आप लोग इसका कमेंट जरूर करें।
चलो इसका राइट आंसर न्यूटन का कौन सा नियम है? जड़त्व का नियम, ठीक है। जड़त्व का नियम कल आप लोगों को बताया था, फर्स्ट सेकंड थर्ड नियम बताया था आप लोगों को, याद कर लीजिए। अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में link है वीडियो साइंस का, तो आप लोग देखें। काफ़ी basic से डिस्कस किया गया था, काफ़ी लंबा वीडियो था फिर भी। चलो अगला देखते हैं, कालिंग युद्ध का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? तो तेरहवें शिलालेख में है। नेक्स्ट, विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग मोनालिसा किसकी कृति है? तो लियोनार्डो, ठीक है। अगला देखें सोलह नंबर क्या है, सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया किस ग्रह पर है? तो मंगल ग्रह है। मोनालिसा नामक चित्र की रचना किसने की? तो मोनालिसा लियोनार्डो दा विंसी ने, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे अठारह नंबर, शिशु मृत्यु दर में कितने वर्ष की आयु पूर्व मृत शिशु को शामिल किया जाता है? तो किया जाता है एक वर्ष पूर्व, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला क्या है, बाजार के निरीक्षक को क्या कहा जाता है? तो साइना ए मंडी। मिथिला पेंटिंग किस राज्य की प्रसिद्ध चित्रकला शैली है? तो बिहार की। किसकी? जो कि बिहार, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कौन सा तत्व सबसे कम सक्रिय होता है? तो आप लोग दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा तत्व सबसे कम सक्रिय होता है? पाँच सेकंड के लिए टाइम रहेगा आप लोगों को, तो कमेंट जरूर, सीसा हो जाएगा, ठीक है, सीसा। संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? सात सदस्य। राइबोसोम, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सबसे छोटा कोशिकीय अंग कौन सा है? तो राइबोसोम, ठीक है। देखते समय आंसर आ जाता है, तो आप लोग भी याद कर लें, अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लें, प्रैक्टिस की ही मजा है, ठीक है। ऐसा याद करें क्वेश्चन पढ़ने से पहले आंसर आ जाए, ठीक है, तो एग्जाम में भूलोगे नहीं। क्योंकि अगर अस्सी परसेंट याद करके, अगर अस्सी एट्टी परसेंट अगर याद करके जाओगे तो जब एग्ज़ाम मिलेगा ना, एग्ज़ाम जब दोगे ना, तो लगभग चालीस प्रतिशत ही तुमको याद रहेगा, पचास प्रतिशत मान लेते हैं, पचास प्रतिशत ही याद रहेगा कि हाँ ये क्वेश्चन का आंसर होगा। फिर जब तुमको चार ऑप्शन मिलेंगे ना, तो तुमको चार ऑप्शन ऐसे मिलेंगे कि तुमको वहाँ पे कंफ्यूजन ऐसा कर देगा कि याद रहेगा कि ये बीस परसेंट, कि ये दस परसेंट, कि ये दस परसेंट, कि ये बीस परसेंट। तो इन कंफ्यूजन में ये दो काट दोगे, जब ये बीस बीस परसेंट के याद रहेगा कि इन दोनों में डाउट है, तो फिर भी आप लोग क्लियर नहीं कर पाओगे। तो हो सकता है राइट निकल जाए या गलत निकल जाए। तो आप लोग ऐसा याद करें कि ताकि बिल्कुल क्वेश्चन देखते ही आंसर आगे आ जाए, ठीक है। बाकी सबसे बड़ी बात प्रैक्टिस है, अच्छी तरह से याद कीजिए।
मन से याद कीजिए। नेक्स्ट देखेंगे, अलाउद्दीन खिलजी ने किसे दीवान ए रियासत नियुक्त किया था? तो, तो इसका राइट आंसर मालिक यकूब को, ठीक है। बेगम अख्तर ज्ञान की किस विद्या से संबंध है? तो किस विद्या संबंध है? गजल गायकी से, ठीक है। अगला देखेंगे, एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है? एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है? तो देखेंगे आंसर इसमें लिखना है nine point forty six into ten की पावर ट्वेल्व, ठीक है। याद कर लीजिए क्योंकि क्वेश्चन कंबाइंड है, ठीक है। ऑल सब्जेक्ट जीके में साइंस के हैं, जियोग्राफी के, हिस्ट्री के हैं, पॉलिटी के हैं, देख रहे होंगे आप लोग। हाँ, क्या है नेक्स्ट देखेंगे, ओलंपिक मशाल किस पदार्थ से प्रज्वलित की जाती है? तो सूर्य किरणें से, ठीक है। अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या है। और हाँ, आप लोगों को और बता दें कि क्वेश्चन चाहे ज़रूरी नहीं कि पाँच सौ एक दिन में याद कर लीजिए, ठीक है। आप लोग केवल हंड्रेड ही क्वेश्चन ऐसे याद कीजिए, हंड्रेड या डेढ़ सौ, लगभग वन फिफ्टी या हंड्रेड क्वेश्चन या ऐसे आप लोग याद कीजिए कि क्वेश्चन देखते समय आंसर आ जाए, ठीक है। तो आप लोग अगर हंड्रेड हंड्रेड डेली याद करोगे, एक प्रैक्टिस डेली बना लीजिए कि हमें हंड्रेड याद करना है, तो तीस दिन में कितने होते हैं? तीन हज़ार क्वेश्चन। अगर सौ सौ याद करोगे तो तीस दिन में तीन हज़ार क्वेश्चन होते हैं। तो अगर तीन चार महीने एग्जाम के लिए मिल जाता है ना, तो पाँच हज़ार क्वेश्चन आप लोगों को याद हो जाएंगे। और हाँ, संडे संडे को केवल पढ़े ना, केवल रिवीजन केवल करें, तो आप लोगों को बहुत आसान हो जाएगा। संडे को शेड्यूल बना लीजिए कि हमें मैथ इतने क्वेश्चन लगाना है और रीजनिंग को भी हमको हंड्रेड क्वेश्चन एक दिन, हफ्ता का एक दिन ऐसा बना लीजिए कि हमें प्रैक्टिस करना है, ठीक है। और रीजनिंग मैथ ऑल सब्जेक्ट को प्रैक्टिस करना है और संडे के दिन सिर्फ आप लोगों को केवल रिवीजन करना है। आप लोगों को जितना पढ़ाया जाता है उतना रिवीजन करें, चाहे मैथ चाहे इंग्लिश जीके ए टू जेड, ठीक है। हाँ, देखते हैं भारत में जिलों की कुल संख्या कितनी है। तो कुल जिलों की संख्या कितनी है, तो ये आ रहा होगा आप लोगों को, चलो नहीं आ रहा तो सुन लेते हैं, बता दे रहे हैं छः सौ चालीस, ठीक है, छः सौ चालीस। सल्तनत, सल्तनत कालीन सुल्तानों के शासनकाल में किसके शासनकाल की सर्वाधिक दास थे? तो सर्वाधिक दास थे फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। तो हिस्ट्री में काफ़ी मुगल साम्राज्य के बारे में डिटेल में एक वीडियो में पढ़ाया गया था, तो आप लोग देख लें। और हिस्ट्री में कई पार्ट ऐसे हैं कि कई आप लोगों को डिस्कस किया जाएगा, अभी थोड़ी टेक्निकल समस्या है तो बाकी तो चलो। नेक्स्ट, माइक पांडे किस क्षेत्र से संबंध है? तो वन्य जीव पर फिल्म निर्माण से। नेक्स्ट, पदार्थ का संवेग वेग का अनुपात कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? तो द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान। अगला देखेंगे, संविधान सभा के झंडा समिति के कौन अध्यक्ष थे? जेबी कृपलानी। कौन? जेबी कृपलानी है, ठीक है, याद कर लीजिए आप लोग। नेक्स्ट, लोहा का गंधक का मिश्रण कौन सा मिश्रण है? तो असमांग मिश्रण। अगला देखेंगे, औरंगजेब ने शिवाजी के विरुद्ध दक्कन का सूबेदार बनाकर भेजा था, तो शाइस्ता खां को, ठीक है, हाँ शाइस्ता खां होगा। और अगला देखते हैं, यहूदी मेनुहिन किस वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक थे? वायलिन, ठीक, वायलिन आंसर हो जाएगा। सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग जिसके तापमान 1500 डिग्री सेल्सियस होता है तो क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? सौर कलंक। अगला देखते हैं, विश्व सर्वप्रथम किस अंग का प्रत्यारोपण संभव हुआ? तो हृदय का। नेक्स्ट, जनगणना का तर्ज मृत्यु गणना वाला पहला राज्य कौन सा है? तो कर्नाटक। किस मुगल बादशाह ने वसीयत लिखकर अपने पुत्रों को यह निर्देश दिया कि वे असद खां को वजीर बनाए? औरंगजेब ने। अगला देखेंगे, अगला क्या है, व्हिटनी ह्यूस्टन किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो पाप की गायकी से, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। हाँ, किसका गुणसूत्र संतान में लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी है? तो इसका एक सेकेंड, हाँ, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुरुष का, ठीक है, पुरुष का। अगला देखेंगे, किस अनुच्छेद के तहत विधि का समक्ष समानता वर्णित है? तो आर्टिकल चौदह। शिवाजी के मंत्रिमंडल को क्या कहा जाता है? अष्टप्रधान। शिवाजी ने किस भाषा को राजभाषा बनाया था? तो मराठी को, ठीक है। अगला देखेंगे, तरणेतर मेला किस राज्य का प्रसिद्ध मेला है? गुजरात का। नेक्स्ट, चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण मान पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के मात्रा का कितना है?
तो कितना है बताइए आप लोग, अगर आता है तो कमेंट जरूर किया करें, नहीं आता है तो आप लोग वन बाई सिक्स, ठीक है, एक बटा छः, ठीक है। और हाँ, एक क्वेश्चन कल के साइंस के वीडियो में आप लोगों को बताया था, सबसे ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण कहाँ पर होता है, तो जो कहाँ पे होता है आप लोग कमेंट करें, अगर वीडियो देखा है तो कमेंट करें। ध्रुवों पर होता है, ठीक है। कौन भारत का अंतिम वायसराय था? तो वायसराय कौन था? बहुत इजी क्वेश्चन है, बताया है वीडियो में, तो लॉर्ड माउंटबेटन। भारत की कौन सी पंचवर्षीय योजना में खादी ग्रामीण उद्योग योजना की स्थापना की? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, भारत आर्य समाज की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1875। कब की गई? 1875 ईस्वी में, ठीक है। चलो और देखते हैं अगला, क्षमावाणी किस धर्म से संबंधित त्यौहार है? तो किस धर्म से संबंधित त्यौहार है? जैन धर्म से, ठीक है, जैन धर्म से। अगला देखेंगे, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाले वस्तुओं का त्वरण क्या होता है? तो इसका राइट आंसर सम्मान हो जाएगा, ठीक है, सम्मान। अगला देखेंगे, किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता प्रदान की गई है? तो प्रदान की गई है, तो क्या है इसका राइट आंसर बताइए। आर्टिकल नंबर, आर्टिकल क्या होगा? 16। अगला देखेंगे, किसने आर्य समाज की स्थापना की थी? नहीं, थर्टी नंबर, किस विधि द्वारा मिश्रण में उपस्थित घटकों का पृथक्करण किया जाता है? तो क्रिस्टल विधि द्वारा। किसने आर्य समाज की स्थापना की? स्वामी दयानंद ने, ठीक है, स्वामी दयानंद हो जाएगा, ठीक है, दयानंद। अगला देखेंगे, नौरोज किन लोगों का नौ वर्ष दिवस है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पारसियों का, ठीक है। अगला देखेंगे, सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो छोटा ग्रह पूछा गया है ना, तो आप लोग इसका कमेंट आप लोगों को करना है, ठीक है। सब सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह आप लोगों को कमेंट करना है। अगला देखेंगे, रोहिणी श्रेणी के प्रथम उपग्रह का प्रक्षेपण किस वर्ष किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कब? 1980। तृतीय पंचवर्षीय योजना का काल 1980, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तृतीय पंचवर्षीय योजना का काल क्या था? तो काल क्या था? 1961 से 66 तक था, ठीक है। अगला 19 नंबर देखेंगे, किसने कहा विदेशियों राज चाहे कितना अच्छा क्यों ना हो, विदेशी राज की तुलना में तुलना में कभी अच्छा नहीं हो सकता। गुड राइट, तो इसका राइट आंसर दयानंद सरस्वती ने ही कहा था, बहुत अच्छा कहा। अब देखें, उगादी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो कर्नाटक में। आप लोगों को सिक्सटी क्वेश्चन हो चुके हैं। चलो अगला देखते हैं, अगला क्या है? क्रोमोसोम की संरचना में कौन कौन भाग लेते हैं? तो इसका राइट आंसर डीएनए, ठीक है, डीएनए इसका राइट आंसर हो जाएगा डीएनए। अगला देखिए, अनुच्छेद सत्रह किस विषय संबंधित है? तो अप्रसत्ता का अंत। तीन नंबर देखेंगे इसका, एक किलो भार के बराबर कितना न्यूटन होता है? तो कितना होता है? नाइन पॉइंट एट, याद कर ली, एयरफोर्स में पूछा गया था, ठीक है, उसी से प्रैक्टिस सेट का है। अगला देखें, उत्तर वैदिक काल मृद भांडों में किस प्रकार की मृदभांड सर्वोपरि वैशिष्ट्य सूचक है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चित्रित दूसर मृत भांड। ओके, मुक्तेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो मुक्तेश्वर मंदिर भुवनेश्वर में है, भुवनेश्वर में। अगला देखेंगे, पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास कितना है? तो व्यास कितना है? बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर, बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर, ठीक है। अगला देखेंगे, अगला क्या है? मिडोना किसकी चित्रकृति है? चित्रकृति है? तो सेवन इसका राइट आंसर राफेल इटली, ठीक है। अगला देखते हैं एट नंबर, भारत की किस पंचवर्षीय योजना में राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर न्यूनतम रही? न्यूनतम दर रही, तीसरी जो पंचवर्षीय थी न्यूनतम रही थी, ठीक है, काफी अपवाद हो गया था, सो प्रॉब्लम क्रिएट। नेक्स्ट, ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेख किया गया? पशुओं की चोरी में, ठीक है, उल्लेख किया गया ऋग्वेद में। साइलेंट वैली किस राज्य में है? केरल में है। अगला देखेंगे, जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्ष में होते हैं तो उनमें क्या पाया जाता है? तो विपरीत चक्रण। किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता वर्णित है? अनुच्छेद 19, ओके, 19 का एक में है, ठीक है, याद रखें आप लोग। चलो याद आ गया। आर्यों का मुख्य व्यवसाय कौन सा था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कृषि, ठीक है। चैत्य किस धर्म का अनु अनुयायियों की पूजा स्थल है? बौद्ध धर्म। अगला देखेंगे, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास कितना है? तो बारह सात सौ चौदह बताया था ना आप लोगों को, बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर। अगला देखेंगे क्या है, महिलाओं की ओलंपिक में भागीदारी सबसे पहले किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ ईस्वी में, ठीक है, महिलाओं की। और हाँ नेक्स्ट देखेंगे, योजना अवकाश के कारण कौन सी पंचवर्षीय योजना देर से प्रारंभ हुई? तो चतुर्थ मतलब चौथी जो पंचवर्षीय थी काफ़ी देर से प्रारंभ हुई थी। अगला देखेंगे, पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन के पराजित कर कौन सी उपाधि धारण की? तो राइट आंसर परमेश्वर हो जाएगा। बौद्धों को तांबो मठ किस राज्य में है? तो कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। तो और बाकी तो हिमाचल प्रदेश के बारे में करंट अफेयर्स में और अदर स्टेटों के में सारा डिस्कस किया गया था मैप के माध्यम से। अगर आप लोग नहीं देखा है करंट अफेयर्स तो आप लोग देख लें, काफ़ी बेसिक से डिस्कस किया गया है, मैप के माध्यम से डिस्कस किया गया है और फिगर चित्र के माध्यम से डिस्कस किया गया है। सभी स्टेट के बारे में काफ़ी डिस्कस किया गया है, अगर नहीं देखा है तो देख लें। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, किसके अभाव में बर्फ पर चलना कठिन होता है? तो किसमें चलना कठिन होता है? तो आप लोग फिजिक्स में कल हमने बताया था, तो घर्षण के कारण। किस राष्ट्रपति की मृत्यु सर्वप्रथम कार्यकाल में हो गई थी? डॉक्टर जाकिर हुसैन, ठीक, डॉक्टर जाकिर हुसैन। नेक्स्ट, किनका सामान्य नाम न्यूक्लियॉन है? तो इसका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। अगला देखेंगे, किसने सत्याश्रय और श्री पृथ्वी बल्लभ उपाधियां धारण की? तो इसका पुलकेशिन द्वितीय ने, ठीक है। किसने लिखा निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नत को मूल? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र, ठीक है। और देखेंगे नेक्स्ट, पृथ्वी के किस परत का निर्माण सिलिका एवं एल्युमिनियम से बना है, से हुआ है? तो क्या होगा? भूपर्पटी, ठीक है, क्रस्ट जिसे बोलते हैं, ठीक है, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? क्रस्ट बोलते हैं, याद कर लीजिए आप लोग। चलो और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, किसने, हाँ क्वेश्चन अगला क्या है, सेवन नंबर देखेंगे ना आप। मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग कौन सा है? व्यस्त अंग जो कि हृदय है, कंटिन्यू चलता रहता है। और भारतीय निर्यात के तीव्र प्रसारण में सहयोग देने वाला एक मुख्य कारण क्या है, कारक क्या है? तो कारक क्या है इसका राइट आंसर निर्यात का विविधीकरण। अगला देखेंगे नाइन नंबर, बदामी या वातापी के चालुक्य वंश का सर्वाधिक महान राजा कौन था? पुलकेशिन दूसरा, मतलब द्वितीय, ठीक है। अब देखते हैं अबलो निशानी अब न नसही पद तुलसी की किस कृति में मिलती है? बहुत अच्छा है, अबलो नसानी अब न नसही हो, ठीक है, ये याद आया। इंटर की जो हिंदी है उसमें ये दोहा दे रखा है, याद आ गया, तो वही है इसका, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विनय पत्रिका, ठीक है।
अगला क्या है, रेबीज का टीका किसने बनाया था? इलेवन नंबर देखेंगे, इलेवन क्या, हाँ रेबीज का टीका किसने बनाया था? तो रेबीज के लुई पाश्चर ने, ठीक है। लुई पाश्चर के बारे में बहुत बताया है डिस्कस पिछले वीडियो में। समान सबसे कम उम्र में राष्ट्रपति पद सुशोभित करने वाले व्यक्ति कौन थे? कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी, ठीक है। और हाँ एक क्वेश्चन और पूछा जाता है नीलम संजीव रेड्डी से, हाँ निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी, याद आ गया, ऐसे ही क्वेश्चन है, पक्का राइट है, ठीक है। अब देखेंगे सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि किनके मध्य हुई थी? तो किनके मध्य हुई थी, जो कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग भी कमेंट करें, अगर आता है तो कमेंट जरूर किया करें, ठीक है। तो इसका राइट आंसर शिवाजी के मध्य में। अगला देखेंगे सम्राट अकबर द्वारा किसकी जारी कलम की उपाधि अलंकृत किया गया था? तो इसका मोहम्मद हुसैन को, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, यह पंक्ति किसकी रचना है? मोहम्मद इकबाल की, इकबाल की, ठीक है। अगला देखेंगे, अगला क्या है, पृथ्वी की किस परत सी, सियाल परत के भी कहते हैं? कल बताया था, वही क्वेश्चन बहुत रिपीट हो रहा है फिजिक्स में, तो भूपर्पटी को कहते हैं, ठीक है। कौन सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय राजा था? तो हैदराबाद का निजाम। भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर नई दिल्ली हो जाएगा, ठीक है, न्यू दिल्ली हो जाएगा, ठीक है। अगला देखेंगे, अगला क्या है, हाँ किसको सीरी कलम की उपाधि से नवाजा गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अब्दुल समद को, ठीक है। वंदना के इन स्वरों एक स्वर मेरा मिला दो मिला लो, यह कवि पंक्ति द्वारा रचित है, तो ट्वेंटी सोहनलाल द्विवेदी द्वारा। तो ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन हो चुके हैं आप लोगों के, और फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर वीडियो मिलेगा। जीके का भी चलता रहेगा, साइंस भी चलती रहेगी, डेली एक वीडियो किसी किसी चीज़ का आएगा, ठीक है। अभी शेड्यूल बनने वाला है, हो सकेगा मैथ आप लोगों को डेली कर देंगे, क्योंकि बहुत लोग डिमांड है कि मैथ डेली चलना चाहिए। तो ठीक है, कोशिश कर रहे हैं, मैथ का वीडियो डेली आप लोगों को मिलेगा, और हफ्ता में तीन दिन रीजनिंग का मिलेगा, ठीक है, और दो दिन साइंस का मिलेगा, और फिर जो कि इंग्लिश का भी ज़रूरी है, तो इंग्लिश आप लोगों को हफ्ता में चार वीडियो समथिंग मिलेंगे आप लोगों को। तो यस, मॉर्निंग डे में लगभग दो वीडियो अपलोड होंगे, मॉर्निंग एंड इवनिंग में, ठीक है, और इवनिंग में भी अपलोड होंगे। तो बहुत जल्दी कोशिश करने वाले आप लोगों को। तो इसी प्रकार आप लोग अगर हाँ मैथ का नहीं देखा है परसेंटेज देख लीजिए, अगर अच्छा लगता है तो ठीक है, नहीं तो बाकी तो ठीक है। परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस और रीजनिंग प्रैक्टिस भी करा दिया गया है, तो आप लोग पढ़ते रहें। एनटीपीसी बहुत जल्दी आने वाला है, इसे एयरफोर्स, आर्मी सभी एग्जामों के लिए बहुत जीके इंपॉर्टेंट है, इसी इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग पढ़ते रहिए और जल्दी से नौकरी लीजिए, ठीक है दोस्तों, फिर कल मिलते हैं। और हाँ, अगर साइंस जीके अभी नहीं देखा है कल का वीडियो, तो आप लोग देख लें, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में link दे रखा है, आप लोग देख लें, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, सभी एग्जाम में पूछा जाता है, Airforce, Navy, रेलवे, एनटीपीसी में जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग देखें और बताएं, कमेंट करें कैसा लगा वीडियो, फिर ठीक है, ओके बाय।